नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम सीखेंगे गोलिये लेंसों द्वारा प्रकाश का अपवर्तन आईए देखते हैं कि लेंस होता क्या है लेंसों का उपयोग कैमरे में होता है चश्मों में लेंसों का ही प्रयोग किया जाता है यह गोलिये लेंस हैं चाहे तो अफ्तल या फिर उफ्तल सूप्षमिदर्सी भी एक लेंस है यहां तक कि अब चश्मों के विकल्प के रूप में कॉंटेक्ट लेंस का भी उपयोग किया जाता है और यह कॉंटेक्ट लेंस लेंस अर्थात यह गोलिये लेंस भी उपयोग होते हैं आधूनिक बंदूकों में भी दूर निशाना लगाने के लिए लेंसों का उपयोग किया जाता है तो यह सारे उपयोग जो हमने लेंसों के देखे यह बतलाते हैं कि लेंस हमारी दिन चर्या का एक अभिन हिस्सा बन चुके हैं आएए अब सीखते हैं कि लेंस होते कित्ते प्रकार के हैं एक उत्तल लेंस और दूसरा अवतल लेंस इसके अलावा भी लेंसों के प्रकार हैं पर यह दो मुख्य लेंस हैं दोस्तों उत्तल लेंस कुछ ऐसा दिखता है और अवतल लेंस ऐसा इन दोनों लेंसों को एक अलग दृष्ट्रिकोन से देखा जा सकता है और वो दृष्ट्रिकोन यह है कि अगर हम उत्तल लेंस लें तो उत्तल लेंस को दो अलग अलग लेंसों के योग के रूप में देखा जा सकत अधाद अगर मैं इसे बीच से बाटना चाहूं तो बीच से हम इसे तोड़ देते हैं तो यह उत्तर लेंस दो अलग अलग लेंसों का एक सन्योग होगा जब इन दोनों को हम जोड़ देंगे तो एक उत्तर लेंस बनता है और उसी तरह अवतर लेंस को भी जब हम बीच से काट देंगे तो वो कुछ ऐसा भी छेड़ा जी तो हम समझ सकते हैं कि यह जो वक्र पार्ट है यह जो वक्र भाग है इस लेंस का इसकी अपनी एक त्रिज्या होगी हम आगे विस्तार से इस पर चर्चा करेंगे आए अब उत्तर लंस को समझने की कोशिश करते हैं इस लकीर पर बने दो बिल्दू C1 और C2 यह बतला रहे हैं कि यह C1 इस वक्र भाग का केंद्र है वक्रता केंद्र जिसे हम कहते थे वक्रता केंद्र है और यह C2 इस बहाग का वक्रता केंद्र है इन दोनों C1 और C2 को मिलाने वाली यह रेखा को हम मुख्य अक्ष कहते हैं यह जो बिंदू जो लंस के बीच में मैंने बनाया है जिसे उससे मैं यहां दिखा रहा रहा हूं इसे परकाशिक इंद्र कहते हैं यह जो दो बिंदू और जो O और C1 एवं O और C2 के बीच में बने हैं यह F1 और F2 फोकस दूरी बतलाते हैं और यहां पर O F1 is equal to O C1 बटे 2 ऐसा ही हमने mirror के case में भी देखा था दोस्तों दरपणों के case में भी हमने ऐसा ही देखा था करते क्या है एक प्रयोग के जड़िये हम इसे समझने की कुशेश करेंगे यह एक सूक्ष में दर्सी है दोस्तों यह जो यहां पर बना है और इस पर प्रकाश की करने सूर्य प्रकाश की करने आप्तित हो रही है इसलिए वह लगभग समनांतर दिखाई दे रही है क्योंकि वह बहुत ही दूर से आ रही है तो यह सूक्ष में दर्सी उस उस समनांतर प्रकाश की करनों को अपने फोकस पर फोकस की ओर मोर देता है और बहुत सारी करने जब एक ही बिंदू पर आएंगी तो उनमें बहुत ज्यादा उर्जा होगी रोज्तों और जिस उर्जा के कारण इस नीचे रखे कागज के टुगरे पर आग लग जाती है जैसा कि यहां भी दिखाया जा रहा है कि समनांतर आते हुई प्रकाश की करने फोकस पर केंद्रित होगी अब सीखते हैं कि उत्तल लेंसों द्वारा प्रत्यविंब का निर्मान कैसे होता है इस छित्र में एक उत्तल लेंस दिखाये गया है दोस्तों जिसकी वक्रता, केंद्र, फोकस दूरी एवं प्रकाशिक केंद्र ये सारी चीज़ें चिन्हित हैं आईए देखते हैं कि हम लेंसों में चिन्ह परिपाटी कैसे समझ सकते हैं तो जैसा कि मैंने आपको दर्पनों के संदर्प में भी बताया था कि पहले हम मानते हैं कि प्रकाश किस दिखा से आ रही है तो यहां मैंने माना है कि प्रकाश जो है वो इस दिखा से और जिस दिखा में मैंने इस तीर के निशान को बनाया है स्थाकाश उस दिशा से इस लेंस के ूपर आ रही है तब उसी तरीके से जैसे हमने दरपनों में चिन्ध परीपाटि लगाई थी यहां लगाएंगे इस focus को इस focus दूरी को हम लोग f से दिखाएंगे, क्यूrule कि इस फोकस दूरी को नापने के लिए हम जब ऋ से शुरू करेंगे, हर दूरी केज्डर से ना पी जाती है, फोल से ना पी जाती है हर दूरी दोश्तों, तो यह जो प्रकाशे किंद्र है, जिससे हम पोल कह रहे हैं, जब हम यहां से F1 पर आने ही खुश्श करेंगे तो हमें प्रकाश के बीपरीद दिशा में चलना होगा तो जब भी कोई दूरी प्रकाश की चाल के बीपरीद दिशा में ना पी गाती है तो वोसे हम निगेटिव साइन से दिखाते हैं जबकि अगर हमें इस फोकस दूरी को O F2 जो फोकस दूरी है इसको लिखना होगा तो जब हम O से चलना शुरू करेंगे F2 तक तब हम उसी दिशा में जा रहे हैं जिस दिशा में प्रकाश भी गमन कर रही है तो इस फोकस दूरी को कैपिटल F से माफ करिएगा capital F में धनात्मक F अर्थात positive F से हम दिखा रहे हैं यहां पर दोस्तों मैंने दोनों फोकस दूरी को दोनों अर्थात इस फोकस दूरी को और इस फोकस दूरी का द्रब्यमान F ही लिया है अर्थात मैं यह मान रहा हूँ कि जब मैं इस lens को बीच से काटूँगा जैसा कि हमने पहले भी देखा है तो इन दोनों की वक्टता त्रिजियाएं समान ही हैं अर्थात यह दोनों lens एक दूसरे के समरूप हैं जिनको मिला करके हमने यह उत्तल lens बनाया है ऐसा भी हो सकता है दोस्तों कि जब दो अलग-अलग lensों को मिलाया गया तो उनकी वक्टता त्रिजियाएं अलग-अलग होने से क्या होगा दोनों की focus दूरी भी अलग-अलग हो जाएगी जैसा कि इधर का अगर यह f2 है तो इधर का जो दूरी है इधर की जो दूरी मिलेगी हमें वह हमें मिलेगी अलग जिसको small f2 से में दिखा रहा हूं और इस बाले भाग का जो focus दूरी है वह हमें मिलेगा f1 जो की f2 से अलग है तो f1 इस case में दोस्तों यहाँ पर f1 not equal to f2 पर थाथ f1 f2 के बराबर नहीं है पर हमें इस तरह के case के बारे में भी नहीं पढ़ना है हम अभी चर्चा करेंगे वैसे ही लेंसों के बारे में जिसकी दोनों वक्रताति रजयाएं बराबर हूं आईए अब एक वस्तु का प्रतेविंब बनाने की कोशिश करते हैं उत्तर लंच के जएगी तो हम ऐसा मान रहे हैं कि वस्तु इसके वक्ता केंद्र और फोकस के बीच में हैं यहां पर जिसे मैं एक बीच से दिखा रहा हूं कि जैसे कि हम जानते हैं कि इससे बहुत सारी प्रकाश की किरणे निकल रही होगी पर हमें बस दो प्रकाश की किरण के ज्रूरत है एक जो इसके समयानतर जाए और हम जानते हैं कि हर समयां अंतर प्रकाश की किरन एमेसा उसके focus से होके जाती है तोई प्रका गी एड़ और इतो यह पहली किरन जो समयां तर जा रही थी वह क्षार्ड all और दूसरी किरन को मैं हां याल रन से दिखाने कुछ करता हूं दूसरी किरन हम दोस्तों इसके प्रकाशिक केंद्र से उठी गुजारेंगे तो जो भी प्रकाश की किरन प्रकाशिक केंद्र से होकर गुजरती है वो कि सीधी सरर्रेखा में गमन करती रहती है तो इस तरह से यह दोनों किर्णे यहां पर मिलेंगी जिससे हम कि प्रतिविंब के निर्मान की जगह के रूप में देख सकते हैं तो यह A- और यह B- तो जैसा कि हम देख रहे हैं दोस्तों कि प्रतिविंब उल्टा बना है पर वास्तविक बना है जब कब जब वस्तू को वक्रता केंड्र और फोकस के बीच में रखा जाता है तो यह चीज़ें आद रखनी है कि हमें बस दो किर्णे लेनी हैं एक जो उसके फोल से होके जाए प्रकाशिक केंड्र से होके जाए जो सीधी निकल जाएगी और दूसरा समानांतर जाने वादी प्रकाश के किर्ण लेंसे से गुजरने के बाद फोकस की ओर मुर जाती है आए एक और उदाहरन से इसे समझते हैं कि इस बार मैं वस्तू को फोकस और पोल के बीच में रखता हूं और ठाथ यहां इसका नाम हम ए बी देते हैं तो जैसा कि हमें पता है इन बहुत सारी प्रकाश की किर्णों से हमें बस दो प्रकाश की किर्णे चाहिए और वो एक प्रकाश की किर्ण जो समानांतर जाए समानांतर जाती हुए प्रकाश की किर्ण हमेशा उसके फोकस से होती हुई गुजरेगी और दूसरी प्रकाश की क अर्थात पोल पोल से घुज़रेगी पर सीधी जाएगी तो ऐसा प्रतीत होता है दोस्तों कि ये दोनों रेखाएं ये दोनों किरने आपस में कभी नहीं मिलेगी तो दरपनों में भी हम ऐसा किया करते थे दोनों किर्णों को विपरीद दिशाने आगे की और बढ़ाईए आगे की और बढ़ाने के बाद आपको पता चलेगा कि दोनों कटती हुई प्रतीत हो रही है और जहां दोनों का कटान बिंदू है वहां पर आप मैरे शित्र बनाने प्रतिविंब कालपनिक है दोस्तों क्यों कि यह वास्तविक किर्णों के कटने से नहीं बना वास्तविक किर्णों के मिलने से नहीं बना है यह हम आभासी रूप से किर्णों को मिला रहे है पर यह प्रतिविंब सीधा है और यह प्रतिविंब आपको कब दिखेगा यह प् और यहां से देखेंगे तो आपको प्रतीत होगा कि इस वस्तु का प्रतेवेंद बरा दिखाई दे रहा है तो सुक्ष्मिदर्श्यों में ऐसा ही किया जाता है वस्तु को छोटी वस्तुमें होती है उन्हें पोल और फोकस के बीच में रखा जाता है ताकि उनका एक बहुत प्रतेवेंद दिखाई दे इसलिए तो हम उन्हें क्या कहते हैं मैगनिफाइब ग्लास अर्था सुक्ष्मिदर्शी छोटी से छोटी वस्तों को देखने वाला यंद्र तो दूसरी तरफ से जब दूसरी तरफ से हम देखते हैं तो वह वस्तु हमें इनलार्ज दिखाई द आईये मैं आपको जल्दी से अवगत करा देता हूं बाकी के वस्तु व प्रतिविम विश्थेतियों से यहां केस A में जब अनंत से आतिवी समानांतर प्रकाश के किरने उत्तर लेंस पर पर रही हैं तो focus पे उसका प्रतिविम बन रहा है जो कि विंदू आकार का है दूसरे केस B में जब वस्तु को वक्रता केंदर से परे रखा जाता है तो उसका प्रतिविम focus और दूसरे वक्रता केंदर के बीच में बनता है तीसरा केस है दोस्तों जब वस्तू को वक्रता केंद्र पर ही रखते हैं C1 पर ही रखते हैं तो उसका प्रतेविंब भी वक्रता केंद्र दूसरे वक्रता केंद्र था C2 पर बनता है तीसरा केस जो है दोस्तों उसमें वस्तू को हमने वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में रखा है जिसका प्रत्यविंब दूसरे वक्रता केंद्र के परे बन रहा है पांचवा केस दोस्तों जिसमें फोकस पे रखते हैं जब हम वस्तू को तो उसका प्रत्यविंब अनंत पर बनेगा क्यों क्योंकि दोनों रेखाएं आपस में कभी नहीं कटेंगी आप उसको दोनों तरफ बढ़ा लें पर वो कभी करते ही प्रतीत नहीं नहीं तो फोकस पे रखने पर उसका प्रत्यविंब अनंत पर बनता है और अनंत से आती वी किर्णों का प्रत्यविंब फोकस पर बनता है और आखरी और छठा चो केस है दोस्तों जिसमें जब हम फोकस और पोल के बीच में वस्तु करकते हैं तो उसका प्रत्यविंब वस्तु की ओर ही आभासी बनता है जो कि सीधा और उससे बरा होता है अब देखते हैं कि उत्तल लंसों द्वारा प्रत्यविंब निर्मान सारणी तो यहां पर जैसे जब अनंत पर वस्तु होती है तो फोकस पर उसका प्रत्यविंब दिखाई देता है जो कि बहुत ही छोटा बिंदू आकार का होता है जैसा कि हमने सबसे पहले वाले अर्थात वग्रता केंद्र से परे रखते हैं तो 2-2-2-2 के बीच में बनता है प्रताश छोटा होता है वास्तेविक तथा उल्टा होता है इसी तरह आगे भी आप इससे समझ सकते हैं आप खुद से प्रतन करिए लंसों दौरा प्रतिविंब का निर्मान एक ऐसी कला है जो आप जितना इसको प्रैक्टिस करेंगे जितना आप इसका विहास करेंगे उतना अच्छा आप बना सकते हैं आईए अब देखते हैं अबतल लंस दौरा प्रतिविंब का निर्मान तो मैं यहाँ पर एक वस्तु लेता हूँ जो उसके वक्रता केंद्र से परे है अर्थाथ सीवन से परे है तो मैं बार-बार आपको यह बता रहा हूँ कि इसे बहुत सारी किर्णे निकल रही है पर हमें बस दो किर्णों की जुरुद है एक किर्ण जो इसके समानांतर जाए और समानांतर जाने के बाद यह फोकस की और मुरना चाहेगी पर दोस्तों इसमें यह फोकस की और मुरना तो चाहेगी पर इस लेंस का आकार ऐसा है कि यह नीचे की और नहीं बल्कि इपर की और मुरेगी पर मैं बार बार कहता हूँ कि यह Focus की और मोना चाहती है तो यह Focus की और ही है पर देखना ऐसा परेगा आपको कि जब इस उल्टी दिशा में मोरे हुई कि लंद को जब आप पीछे की और करेंगे पीछे की और बढ़ाएंगे इस focus से चाहती है focus से वह और इस अवतर lens का आकार ऐसा है कि वह उल्टी दिसा में चली जाती है जिसे आप जब पीछे और दूसरी किरन जिसे मैं फिर से यहां लाल रंग से दिखाता हूं वह हमेशा हम पूल अर्थात प्रकाशिक केंद्स से होके गुजारेंगे और जब यह गुजरेगी तो ऐसा बनेगा तो यह जो कटान बिंदू है दोस्तों इस कटान बिंदू पे हमें क्या मिल रहा है हमें त्रतेवे में मिलेगा कि अगर यह और बी है गुद यह और बी आश और जो कि एक छोटा वस्तु की आकर्ती से छोटा वस्तु की आकार से छोटा वह सीधा है प्रतेविम्ऴर्ण। और ये एक आभासी प्रतिविम्भ है क्यों कि ये दो वास्तविक किर्मों के कटने से नहीं बना है बल्कि एक आभासी और एक वास्तविक किर्मों के कटने से होकर बना है आई ये एक और उदाहरन लेते हैं और इस बार मैं इन दोनों के बीच में रखता हूं इन दोनों के बीच में अर्था वक्रता खेंद्र और फोकस दूरी के बीच में वस्तूपर रुपता हूं तो जब आप दो किरने लेंगे एक सामानांतर जो कि चाहेगी कि फोकस होगे गुजरे पर इसके आकर्ट इसके शेप के कारण इसके आकार के कारण को कि दिशा में जाएगी पर जब आप इसको बैक्टरिस करेंगे पीछे की और बढ़ाएंगे और दूसरी किरन हमेशा कहां से लेंगे दोस्तों पोल से लेंगे प्रकाशिक के नहीं से लेंगे ऐसा हम धर्पनों में भी करते आएं तो जो वस्तू का प्रतिविंभू बनेगा वह इन दोनों के कटान देख बनेगा जिसने हम एडैश और बी डैश कह रहे हैं और फिर से जो वस्तू का प्रतिविंभ बना है वह वस्तू क्याकार से छोटा है सीधा है और आभासी प्रतिविंभ है क्यों क्योंकि इसमें भी दूसरी किरन जो है वह कालपनिक किरन है निर्मान बस दो तरीके से हुआ दोस्तों एक जो समानांतर अनंत से जो समानांतर प्रकाश की करने आ रही थी उनके द्वारा फोकस पर प्रतिविंभ का निर्मान हुआ विंदू आकार का प्रतिविंभ बना और दूसरा जो कीस बना दोस्तों जहां पर हम कहीं भी लेंस के सामने किसी भी जगह पर जब हम वस्तु को रखते हैं तो उसका प्रतेविंब उसी और बनता है पर वो आभासी होता है और छोटा होता है वस्तु से तो आप प्रेतन कर ये अलग-अलग जगहों पर रखने की आपको बार-बार प्रतेविंब वस्तु से छोटा बार आभासी ह बिलेगा तो अवतल लेंसों द्वारा प्रतिवें में निर्मान स्थार्मी कुछ ऐसी है दोस्तों जब आप अनंत पर रखते हैं तो फोकस पर ही बनता है पर अत्यधिक छोटा बिंदू आकार का छोटा और यह सब के लिए हैं दोस्तों देखिए अनंत तथा लेंस के प्रकासिक केंद्रों के बीच में रखने पर और यहां दो ही चीजे दिखाई गई हैं क्यों क्योंकि आप जब अनंत से बाहर कभी भी रखते हैं तो जो दूसरी किरन होती है वह हमेशा आभासी किरन को काटती है ऐसा कि वह प्रतेविम फोकस एपवन तथा प्रकासिक केंद्रों के बीच में ही बने तो यह खासियत है अप्तल्लंस की और हर केस में आभासी तथा सीथा प्रतेविम भी आपको मिलेगा अब खुट प्रेदर करें आप समझ जाएए अब देखते हैं लेंज सूत्र क्या है जैसे हमने दरबनों में दरबन सूत्र पढ़ा था उसी तरह लेंज सूत्र भी आमें पढ़ना है दो यह बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है यह बहुत ही दरबन सूत्र में यह माइनस जो रिनात्मक चिन्ह जो है वो धनात्मक था यहां पर लेंज सूत्र में यह रिनात्मक है तो 1 by B-1 by U is equal to 1 by F जहां भी प्रत्यविंब की दूरी है U वस्तू की दूरी है और F फोकस दूरी है यह दूरी जब भी मैं कहता हूं दोस्तों तो दूरी कहा से दूरी पोल से प्रकाशिक केंद्र से दूसरा महत्वपूर्ण सुत्र जो हम देखने वाले हैं वो है आवर्धन का आवर्धन जिसे स्मॉल एम से भी लिखते हैं है h- अपॉन h, h- प्रतिविंब की घठ्पुराय की उचाई है जबकी h वस्तुकी उचाय है और आवर्धन भी वाय люблю अता दोस्तों जहाँ भी वस्तुध दूरिझ नहीं पंडकी प्रतिविंब की दूरिझ है पोल से और變 वस्तुधी दूरिझ एक और सूप्र लेंस की छमता बताता है दोस्तों जिसे हम एक्टिर पी से दिखाते हैं और ये ब्रावर होता है वन बाई एफ के जहां एफ फोकस दूरी है उस लेंस की आईए अब एक प्रश्ण हल करने की कोचच करते हैं प्रश्ण कहता है किसी अवतल लेंस की फोकस दूरी 15 सेंटिमीटर है विम्ब को विमबर्थात वस्तु को लेंस से कितनी दूरी पर रखें कि इसके द्वारा विम्ब का लेंस से 10 सेंटिमीटर दूरी पर प्रतिवंब बन याने लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन भी क्यात कीजी तो देखते हैं हम कैसे इस प्रश्म को बना सकते हैं प्रश्ट में दिये गए जानकारी के अनुस्तार दोस्तों प्रतिविंब दूरी 10 cm है जिसे मैंने माइनस 10 cm लिखा है और फोकस दूरी माइनस 15 cm रिनात्मक चिन्ध मैं लगा रहा हूं क्यूं क्यूंकि यह एक अवतल लेंस है अवतल लेंस त्वारा सदय वहीं आभासी सीधा प्रतिविंब उसी और बनता है जिस और विंब रखा होता है अथा जिस और वस्तू रखी वत्ती है तो अगर आप भूल गए हैं तो एक वार मैं आपको फिर से यहां पर बना कर दिखाने की कोशिश करता हूं कि यह अवतल लेंस था और अवतल लेंस में वस्तू अगर यहां है तो वस्तू का विंब भी इसी दिशा में यहां पर बनता था तो जो प्रतिविंब की दूरी हो क्योंकि वो किरन के चाल के विपरीत दिशा में नापी गई दूरी है तो प्रतिविंब की दूरी मैंने रिनात्मक लिए और फोकस की हम लोग भी बात कर रहे हैं तो यह फोकस दूरी भी रिनात्मक है जो की 15 cm दी हुई है हमें बिम्ब दूरी निकालनी है U हमें पता है कि लेंद सूत्र 1 by B minus 1 by U is equal to 1 by F वोगता है इसे हम ऐसे परीके से भी लिख सकते हैं 1 by U equal to 1 by B minus 1 by F जब हम यह सारी जो जानकारी हमने निकाली है इस प्रश्न से भी इस सूत्र में डालेंगे तो हमें 1 by U is equal to 1 by minus 30 मिलेगा दोस्तों जिससे हमें पता चलता है U is equal to minus 30 cm जो भी एक minus 30 cm है दोस्तों यू रिनात्मक हाने का मतलब है कि यू भी लेफ्ट साइड में लेफ्ट रथा बाइं साइड में है जैसा कि मैंने यहाँ पर बनाया था एक अब तल लेंज वस्तू भी धर ही थी और उसका बिम्ब भी धर ही था तो दोनों जो दूरियां है वह निगेटिव ही है तिस प्रकार विंब की दूरी 30 cm है जो की प्रशन ने पूछा ताम से यहां पर कि आप विंब दूरी ग्याद करिए तो विंब की दूरी भी 30 cm है कि यह अब आवर्धन ग्याद करने पोज़ेश करते हैं तो आवर्धन होता है में इस इकोल टू भी बाए यू जब हम भी और यू की दनकारी और यू का माम उसमें रखेंगे तो हमें मिलेगा एम इकोल टू वन बाए थ्री जो की धनात्मक है धनात्मक 0 तीन तीन यह एक और एक बटा तीन का मतलब यह हुआ कि बनने वाले प्रतिविंप का आकार साइज उसका साइज पस्तू के साइज का एक तिहाई है तो इस तरह से हमने इस प्रश्ण को हल किया आएए मैं एक आपको उबर्वीव देने की बश्रश करता हूं इस प्रश्ण का कि इस प्रश् इसने दिया था कि प्रतिविंब की दूरी प्रतिविंब की दूरी माइनस टेंसेंटर तो माल लीजिए यह भी है माइनस टेंसेंटर और फोकस इसका यहां था और यहां पे प्रतिविंब बन रही थी तो हमें वस्तू निकालना वस्तू की दूरी निकालनी थी इसी पोल से इसी ओ से तो वस्तू हमें हमेशा पता होना चाहिए कि इधर ही होता है यह क्यों कि यह हम एक अप्तल लंस ले रहें तो जिधर प्रतिविम बनता है उधर ही वस्तु भी बनती तो यह जो दूरी है वो दूरी 30 cm हमने निकाल ली यह दूरी दी हुई थी 10 cm और यह जो फोकस हमारा खतम हुआ एक फिर नए अभ्यास के साथ हमें लेंगे नई गख्षान धन्यवाद